नमस्कार, आप देख रहे हैं legally Speaking का सोशल मीडिया पेज। मैं हूं आशीष सिन्हा। एक बार फिर से कोलेजियम कोलेजियम के नामों की रिकमेंडेशन को लेकर केंद्रसरकार और supremecourt के बीच ठन गई। दरअसल मामले की सुनवाई के दौरान supremecourt ने केंद्रसरकार से कहा कि कोलेजियम द्वारा जो नाम उन्हें भेजे जाते हैं उसमें वो पिक एंड चूज ना करें, ये गलत दृष्टिकोण है। इतना ही नहीं, जस्टिस संजय किशन कौल जो इस पूरे बेंच की अध्यक्षता कर रहे हैं, उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि हमें उम्मीद है कि ऐसी स्थिति नहीं आएगी जहां अदालत या कोलेजियम को कुछ ऐसा निर्णय लेना होगा जो सरकार को यानी केंद्रसरकार को स्वीकार नहीं होगा। पीठ ने आगे कहा कि हमने अटॉर्नी जनरल से कहा है ये फिर से चिंता का विषय है, क्योंकि कई मौकों पर इस बात पर जोर दिया गया है कि अगर कुछ नियुक्तियां की जाती हैं और कुछ की रह जाती हैं तो परस्पर वरिष्ठता में सीनियरिटी में दिक्कत होती है। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूं कि एक साथ दो जजेस के नाम जाते हैं, ए और बी। केंद्रसरकार बी वाले जज को चुन लेती है, लेकिन फिर कोलेजियम की एक बैठक होती है, दोबारा जब कोलेजियम वो नाम भेजता है तो केंद्रसरकार को वहां पर उस नाम को मानना बाध्य होता है। लेकिन इसमें कई महीनों का गैप आ जाता है, क्योंकि उस ए के साथ फिर सी, डी, ई ये सारे जजेस होते हैं। यही बात supremecourt समझाना चाह रहा है और केंद्रसरकार को कह रहा है कि अगर आप पिक एंड चूज करेंगे, एक जज को आप चूज करेंगे, दूसरे को नहीं करेंगे, हम फिर दोबारा से रिकमेंड करेंगे, तो ऐसे में जो सीनियरिटी लेवल है उस पर असर पड़ता है। इस बात का केंद्रसरकार को ध्यान रखना होगा। हालांकि अटॉर्नी जनरल ने केंद्रसरकार से कहा कि वो इस मसले पर अदालत को असिस्ट करेंगे, यानी अदालत को बताएंगे, लेकिन उसके लिए उन्हें थोड़ा वक्त चाहिए। supremecourt ने केंद्रसरकार की इस दलील को मंजूर करते हुए उन्हें बीस नवंबर तक की तारीख दी है, यानी बीस नवंबर को जब मामले की अगली सुनवाई होगी तो केंद्रसरकार को ये बताना पड़ेगा कि आखिर उन्होंने पिक एंड चूज की जो नीति है वो क्यों अपनाई है, जैसा supremecourt कह रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।